हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल में। दोस्तों, आपको दिख रहा है कि मेरे ये जो गार्डेनिया के प्लांट है, इसमें कितने सारे कीड़े लगे हुए हैं, पत्ते खाए हुए हैं और इनके जो फ्लावर बड है उन्हें भी कीड़ों ने आधा खा लिया है। तो जैसे ही बरसात खत्म होती है, कीड़ों का अचानक से अटैक हो जाता है और कई सारे कीड़े, देखिए पत्ते इतने चमकदार लग रहे हैं, इसके बाद भी कई सारे कीड़े इन पर चढ़ गए हैं और इसके कारण उन्होंने इनके पत्तों को खा लिया और इनके फ्लावर बड को भी खा लिया है। तो ऐसा अक्सर होता है क्योंकि जब जैसे ही बारिश ख़त्म होती है तो इन कीड़ों को थोड़ा सा अपने अनुकूल मौसम मिल जाता है, वातावरण मिल जाता है और ये तुरंत अटैक कर देते हैं प्लांट पर। तो बहुत सारे ऐसे केमिकल insecticide होते हैं जिसका हम लोग प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन उनका प्रयोग हम नहीं करना चाहते हैं क्योंकि एक तो हमारे फ्लावर पर, उनके प्लांट पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है और दूसरा है कि हम यदि फल और सब्ज़ी लगाते हैं तो फलों और सब्जियों के प्लांट पर केमिकल insecticide डालने से उसका बहुत ही गलत प्रभाव पड़ता है। उनके जो फ्रूट्स हैं वो भी अच्छे नहीं होते हैं, कई तरह की बीमारियाँ हो जाती है। और हम जब घर में ऑर्गेनिक यूज़ करते हैं, ऑर्गेनिक फल और सब्जियाँ उगाते हैं, तो ऐसे में हम केमिकल फर्टिलाइज़र का, केमिकल insecticide का उपयोग नहीं करना चाहते हैं। कई बार तो ये नीम ऑयल से कंट्रोल हो जाते हैं, लेकिन कई बार नहीं भी होते हैं। तो आज मैं आप लोगों को ये बताऊँगी कि किस तरह से हम घर में अपने किचन से ही इस तरह के लौंग को लेकर के और बहुत ही अच्छा insecticide बना सकते हैं। इसे आप लोगों ने पहली बार देखा होगा। वास्तव में लौंग लौंग जो है वो गुणों का खजाना है, गुणकारी है, ये बहुत ही अच्छा होता है। लौंग में बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, इसमें बहुत ऐसे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे प्लांट के लिए, हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं। और साथ ही साथ इसके अंदर ऐसे भी गुण पाए जाते हैं जिससे कि ये कीड़ों को बहुत ही अच्छे से कंट्रोल कर सकता है। जैसे ये इनका स्वाद बहुत ही कड़वा होता है और साथ ही साथ इनमें बहुत तेज स्मेल होती है। तो बहुत सारे इंसेक्ट जो होते हैं वो इनके स्मेल से भाग जाते हैं और इनके कड़वे स्वाद से भी भाग जाते हैं। तो हम <clears throat> अपने ऑर्गेनिक गार्डन में इस तरह के ऑर्गेनिक चीज़ों का ही उपयोग करना चाहते हैं। तो आइए देखते हैं कि इसे हम कैसे बनाते हैं। सबसे पहले इतने दस बारह लौंग को लेकर के आप एक कप, दो कप पानी में भिगो दीजिए और करीब चार छः से आठ घंटे उसे पानी में भीगने दीजिए। पानी में भीग जाने के बाद ये बिल्कुल फूल जाएँगे और जितने भी तरह के गुण होते हैं लौंग में वो सारे पानी में आ जाएँगे। और देखिए पानी का कलर कितना चेंज हो गया। ये आठ से दस घंटे हो गए हैं दोस्तों, तो इससे पानी का कलर भी चेंज हो गया और बहुत तेज़ स्मेल भी आ रही है। विटामिन सी लौंग में प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। तो विटामिन सी हमारे जैसे हमारे शरीर के लिए बहुत ही उपयोगी होता है, वैसे ही प्लांट के लिए भी बहुत उपयोगी होता है। अब इसका उपयोग कैसे किया जाएगा वो मैं आप लोगों को बताती हूँ।
अब आप एक से डेढ़ लीटर पानी लेकर के और उसमें इस पानी को छान लीजिए, छान करके और उसे डाइल्यूट कर दीजिए। आप डायरेक्ट इसे प्लांट पर डालेंगे तो हो सकता है कि प्लांट को थोड़ा बहुत नुकसान भी हो जाए, इसलिए आप इसे डायरेक्ट मत डालिए, बल्कि उसे पानी में डाइल्यूट कर लीजिए। देखिए, एक डेढ़ लीटर पानी में डाल करके मैंने इसे डाइल्यूट कर दिया है और अब इसे एक बॉटल स्प्रेयर में भर लूँगी और ये इसे प्लांट पर मैं स्प्रे करूँगी। प्लांट पर स्प्रे करने से फ़ायदा ये होता है कि जितने भी तरह के कीड़े वगैरह हमारे प्लांट के पत्तों पर लगे होते हैं, वे वहाँ से निकल जाते हैं। लौंग के तेज गंध के कारण भी इंसेक्ट वहाँ पर नहीं आते हैं और यदि आते भी हैं तो चले जाते हैं। देखिए, ये अमरूद के गुआवा के प्लांट है और इसमें अमरूद के प्लांट के पीछे साइड पत्तों में बहुत सारे छोटे-छोटे से फंगस जैसे दिख रहे हैं। तो ऐसे जो भी बीमारी होती है या फिर यहाँ पर ये सीम के पत्ते हैं और सीम के पत्ते में देखिए आप कितने छोटे-छोटे से कीड़े लगे हुए हैं। तो इन सारे कीड़ों पर ये बहुत अच्छा से असर करता है। आप इन पर स्प्रे कर दीजिए तेज फुहारे मार करके, तो एक तो तेज फुहारों से ही ये हट जाएँगे और दूसरा जो बचेंगे भी वो इसमें वो इससे चले जाएँगे। दूस देखिए मैंने इन पत्तों पर इनका छिड़काव किया था और ये पत्ते देखिए मेरे कितने हेल्दी लग रहे हैं, क्योंकि इनके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी भी होती है और विटामिन सी बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होते हैं प्लांट्स के लिए, जिससे कि बहुत सारे ऐसे प्लांट्स हैं जिन्हें विटामिन सी देने से वो बहुत तेज़ी से विकास करते हैं, उनके पत्तों में चमक आती है और उनके फूल बहुत ही अच्छे होते हैं। आप देख रहे हैं मेरे इतने सारे अच्छे अच्छे फूल खिले हुए हैं। मैं इन पर केमिकल इंसेक्टिसाइड का प्रयोग नहीं करती हूँ, नीम ऑयल का प्रयोग करती हूँ। लेकिन नीम ऑयल क्या होता है ना कि इतने कड़वे होते हैं कि फिर पॉलिनेटर को आने से रोक देते हैं। तो हमें ऐसे इंसेक्टिसाइड का उपयोग करना है, प्रयोग करना है, स्प्रे करना है, जिससे कि कीड़े भी मर जाए, इंसेक्ट भी मर जाए और किसी भी तरह से पॉलिनेटर को भी आने से न रोके। बहुत ज़्यादा कड़वा होने से पॉलिनेटर फूलों पर आते नहीं हैं, जिससे कि पॉलिनेशन नहीं होता है। और हम अपने घरों में सब्जियां लगाते हैं, फल लगाते हैं, तो उनके लिए पॉलिनेटर्स का आना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसलिए लौंग के जो पानी होते हैं, इन्हें पानी में डाल करके जब हम जो लिक्विड तैयार करते हैं, वो सारे प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होते हैं। इसे किसी तरह का हानि भी नहीं होता है और ये बहुत जल्दी कीड़ों को। और बस इसी तरह से आप जहाँ भी आपको लगे कि आपके पौधे पर ज़रा भी थोड़ा सा भी इंसेक्ट लग रहा है, कोई फंगस लग रहा है, तो वहाँ पर आप इसी का यूज़ कीजिए। और ये जो न, न, इसके पानी जो है वो बहुत ही ज़्यादा कारगर होते हैं।
इस लौंग के पानी में बहुत ही ज़्यादा ताकत भी होती है, इसलिए पौधे को कोई नुकसान भी नहीं होगा और पौधे के पत्तों में चमक आएगी। और जाड़े के दिनों में तो ये और भी ज़्यादा कारगर होगा क्योंकि ये थोड़ी सी गर्मी भी प्रदान करता है। लौंग में गर्मी होती है जो हमारे पत्तों को, हमारे पेड़ को, हमारे प्लांट को थोड़ी गर्मी प्रदान करेगी ठंड के दिनों में तो इससे भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो इस तरह से दोस्तों ये लौंग का जो प्रभाव है बहुत ही अच्छा होता है। आप चाहें तो इसका उपयोग कर सकते हैं और इस तरह से आप अपने सभी तरह के प्लांट पर इसका यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो फूलों के पौधे हो या फिर आप फलों के पौधे हो या फिर सब्जियों के पौधे हो। देखिए सब पर इसका बहुत ही सकारात्मक यानी कि पॉजिटिव इफ़ेक्ट पड़ेगा, क्योंकि लौंग इतना गुणकारी होता है, विटामिन सी होता है, इसमें बहुत अच्छे ये गर्मी प्रदान करता है, इसमें पौधों की चमक आ जाती है और इसमें ये, इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता भी होती है। तो रोग प्रतिरोधक क्षमता होने के कारण ये पौधे को इतनी ताकत प्रदान करेगी कि इसमें इंसेक्ट नहीं लगेंगे और लगेंगे भी तो बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं कर पाएँगे। तो इस तरह से दोस्तों आप लौंग का प्रयोग करके अपने घर में ही बहुत ही घरेलू insecticide बना सकते हैं और उसका बहुत अच्छे से उपयोग कर सकते हैं। देखिए मेरे सारे प्लांट कितने हेल्दी हैं, बहुत अच्छे फूल खिले हुए हैं। इससे पॉलिनेटर को भी किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होता है, वे भी आते हैं और बहुत अच्छे से पॉलिनेट करते हैं। तो आशा है दोस्तों आपको मेरी वीडियो, मेरी जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक मेरे साथ बने रहें और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। Thank you.